All your wonderful, wonderful wishes, I really, really appreciate them, thank you for making me feel so mean दोस्तों सलमान खान और केटनर कैफ की मोज सब्टेडिड फिल्म टाइगर 3 का लोगों को आफी इंतियार था वही फैंस का ये इंतियार जल्दी खतम होने वाला है, फिल्म दिवाली पर रिलीज होने वाली है लेकिन इससे पहले सलमान खान ने फिल्म का टीजर रिलीज कर फैंस का दिल खुश कर दिया चलिए दोस्तों आपको बताती की फिल्म टाइगर 3 का टीजर को देखकर काजोल की कैसी रही दिवानगी और उन्होंने क्या कहा काजोल अपने बयान में कहा की टाइगर 3 का टीजर आते ही सोसल मेडिया पर ट्रेंड करने लगा एक बार फिर कैटने और सलमान खान को स्क्रीन शेयर कर देख लोगों में खुसी का कोई ठीकान नहीं वहीं टीजर भी बहुत सांदार है टाइगर 3 में कई बड़े इस्टार नजर आने वाले हैं फिल्म में सलमान खान और कैटनक कैफ के अलावा इमरान हास्मी भी दिखने वाले हैं इमरान हास्मी इस फिल्म में विलेंड का रोल प्ले करते हुए दिखाई देंगे टीजर के बाद अफ फैंस को टेल और फिल्म की रिलीज का इंतियार है। फिल्म में पठान के रूप में शारु खान का केमे रोल नजर आने वाला है। ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि इस बार फिल्म टाइगर 3 ब्लोगवस्टर साबित होने वाली है। अब इसे ही फैंस में इतना खतरनाक रेज देखने को मिल रहा है टाइगर 3 को लेकर तो समझो फिल्म 2000 क्रोड का अकड़ा तो पार्क कर ही लेगी। क्योंकि सल्मान खान को भी पसंद करने वाले की कोई कमी नहीं और उन्हें खास करके इंडिया में ज्यादा पसंद किया जाता है। तो दोस्तों इस तरह से फिल्म टाइगर 3 के टीजर को देखकर खुसी से जूम उटिये काजोल। बारा दोस्तों आप काजोल के इस बैन पर अपनी क्या राय रखते हैं आप हमें नीचे कॉमेंट में जरू बताईएगा और ऐसे ही तायतरिन खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को जरू ससक्राइब करें धन्यवाद